नमस्कार दोस्तों, आप सबका दिन शुभ हो। भगवान महादेव, आज सोमवार है, आपका कल्याण करें सभी का। आज मैं आपकी जो ध्यान ऐसी समस्या की तरफ उठाऊंगा जिसकी तरफ किसी का ध्यान नहीं है दोस्तों। हालांकि हम इस पर ट्विटर पर काम कर रहे हैं और आप लोग ये भी कुछ बच्चे कमेंट करते हैं, भैया आप तो बस एग्ज़ाम कैंसिल करवाते रहते हो। लेकिन याद रखिए, जब कोरोना फैला हुआ था और एग्ज़ाम कैंसिल नहीं हुए थे तब क्या स्थिति थी और आज क्या स्थिति है। आप लोग मुझे भले ही भूल जाओ, मैं आपको कभी नहीं भूलता। आप लोग कुछ भी सोचो मेरे बारे में, लेकिन मैं हमेशा आपका प्यार, आपको प्यार करता हूँ और आपके भले के लिए सोचता हूँ। फिलहाल आज मैं आपकी एक समस्या की तरफ ध्यान आकर्षित करना चाहता हूँ। पूरे देश में बच्चे neet पोस्टपोनमेंट के लिए आवाज़ उठा रहे हैं। यस दोस्तों, Neet UG 2021 इसके पोस्टपोनमेंट के लिए बच्चे कह रहे हैं इसको अक्टूबर तक कर दो बस। वैसे मैं आपको बता दूं neet का एग्ज़ाम कब होना है। neet के एग्ज़ाम की डेट आ चुकी है। neet के एडमिट कार्ड 9 सितंबर से मिल जाएंगे, जबकि जो neet की डेट है वो है 12 सितंबर। तो ये C B N T A already बोल चुका है कि हम 9 सितंबर से 3 दिन के अंदर आपके सारे एडमिट कार्ड दे देंगे। सोचिए, पहली बार ऐसा हो रहा है कि केवल एग्ज़ाम से 3 दिन पहले ही आपको एडमिट कार्ड दिए जा रहे हैं। बड़ी अजीब सी बात है। और ये भी मैंने देखा है स्टूडेंट कम्युनिटी में, चाहे आप इस बात का बुरा भी मान जाओ कोई बात नहीं, जब आपके ऊपर कोई मुसीबत आती है तब आप लोग इकट्ठे हो जाते हो, आपके अंदर बहुत यूनिटी आ जाती है। उस टाइम अनुराग भैया भी बहुत बड़े होते हैं, बहुत अच्छे होते हैं, लेकिन जैसे ही आपका काम निकल जाता है आप लोग उस चीज़ को भूल जाते हो और उस उस चीज़ को फिर आप साथ छोड़ देते हो उसका। और मेरा तो साथ छोड़ ही देते हो, चलो मेरा साथ छोड़ दो कोई बात नहीं है, मुझे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन आप आपस में एक दूसरे का साथ छोड़ देते हो, चाहे वो प्राइवेट वाले बच्चों का एग्ज़ाम कैंसिलेशन की बात हो या फिर आज neet पोस्टपोन की बात हो। सोचिए, मैं आ, मुझे उल्टा कहते हो आप, अरे भैया आप साथ नहीं दे रहे हो। अरे बच्चों, मैं कोई प्रधानमंत्री कोई मिनिस्टर कुछ नहीं हूँ, मैं मैं एक टीचर हूँ बस। मेरी पावर आप लोग हो, अगर आप मेरा साथ दोगे तो ही मेरी आवाज़ आगे जा पाती है। जब एग्ज़ाम कैंसिल हो रहा था तब मैं आपको एक वो बताता हूँ, ट्विटर पर आपको एक वो बताता हूँ मैं, पहले इस वीडियो को पूरा करेंगे। जब Cbse exam cancellation की टाइम था तब बहुत जोश था बच्चों में। आज वो जोश बच्चों का ख़त्म हो गया। मैं थोड़ा पेन से बोल रहा हूँ, मुझे पेन हो रहा है थोड़ा इस बात का। पेन मतलब ऐसा पेन नहीं है, फिजिकल पेन, एक दुख हो रहा है मुझे कि आप लोग संगठित नहीं हो, आप लोग संगठित नहीं हो, आप लोग बहुत डरते भी हो, और जब आपका काम निकल जाता है आप लोग दूसरे का साथ छोड़ देते हो। Postpone neet टिल अक्टूबर तक ट्रेंड कर रहा है, कल ट्रेंड करवाया इसको, बहुत जान लगाई इसके लिए। neet का एग्ज़ाम क्यों हम वो करवाना चाह रहे हैं पोस्टपोन, उसका भी रीज़न है। देखिए, neet का जो इम्प्रूवमेंट के एग्ज़ाम हैं वो बिल्कुल क्लोज हैं। कर्नाटक Comdek का एग्ज़ाम बिल्कुल इसके साथ अड़ गया है, ओडिशा का जेई इसके साथ अड़ रहा है, मध्य प्रदेश का 12वीं का इम्प्रूवमेंट एग्ज़ाम इसके साथ अड़ रहा है। neet 12 सितंबर को होना है, Comdek 14 सितंबर को होना है, ओडिशा जेई 6 से 18 सितंबर को होना है, cbse के एग्ज़ाम अगस्त 25 से सितंबर 15 तक होने हैं। मतलब काफ़ी क्लोज क्लोज सब कुछ हो रहा है।
neet के एडमिट कार्ड के बारे में एनटीए का कहना है कि हम उसको 9 सितंबर से देना शुरू कर देंगे ऑनलाइन। यानी कि देखिए 12 सितंबर को एग्ज़ाम है, ये देखो 12 सितंबर को एग्ज़ाम है, 9 सितंबर से neet के एडमिट कार्ड मिलने शुरू होंगे। अरे पढ़ने वालों सोचो दोस्तों, सोचो इस बारे में सोचो। और देखिए I C A R A I double E A दो हज़ार इक्कीस यू जी, ये बी एस सी एडमिशन के लिए एक टेस्ट होता है, ये सितंबर 7, 8, 13 को है। मतलब देखो 12 तारीख को बच्चा neet देगा, फिर 13 तारीख को उसका एग्ज़ाम भी है। और मध्य प्रदेश का बच्चा इम्प्रूवमेंट देगा उसी टाइम पर। neet का एग्ज़ाम 12 को है, cbse का एग्ज़ाम 25 से 15 को, मतलब उसी बीच में फंस रहे हैं। Odisha Jee, यानी कि जिस बच्चे का एग्ज़ाम उसी दिन या उसके आसपास होगा उसको कितनी दिक्कत होगी। जिन बच्चों के अच्छे नंबर आ गए हैं या जो इम्प्रूवमेंट नहीं दे रहे हैं, जो प्राइवेट बच्चे हैं उनके साथ देखिए कितनी दिक्कत है। और जिनको, जिनके नंबर अच्छे आ गए हैं वो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है उनको तो, है ना। तो ये एग्ज़ाम कैंसिलेशन जिस तरह करवाया cbse का, उसमें कितना लोड पड़ा मेरे ऊपर, कितना मेरे ऊपर प्रेशर था उस टाइम, मैंने क्या क्या झेला है, मेरे खिलाफ कितनी वीडियो बनाई गई थी, मेरे परिवार ने मुझे कितना मना किया कि ये काम मत कर, तू टीचर है तू पढ़ा, मेरी कितनी मजाक उड़ाई गई सोशल मीडिया पर, यूट्यूब पर। कई लोगों ने कहा अरे इसका तो धंधा ही यही है, इसका तो ये है। अभी बहुत से बच्चे बच्चे हैं, पता नहीं कौन है, लिखते हैं जिनके नंबर अच्छे नहीं आए वो चिढ़ते हैं, तुम्हारी वजह से एग्ज़ाम कैंसिल हुए, हम एग्ज़ाम देते तो हमारे नंबर ज़्यादा आ जाते। भाई पहली बात तो मैं सरकार नहीं हूँ, एग्ज़ाम मोदी जी ने कैंसिल किए, आई ट्राइड माई बेस्ट. ऐसे ही neet का एग्ज़ाम देखो, जब जब कोई जेन्युइन समस्या होती है, मुझे लगती है हाँ ये प्रॉब्लम है तो मैं उसका साथ देता हूँ। लेकिन आप लोग कभी सोचना, आप लोग अपने अंदर दागना कि आप कितने ईमानदार हो अपने लिए या उस आदमी के लिए जो आपके लिए काम करता है। आपका क्या है, पैसे देकर कुछ वीडियो बनवाओ और आप लोगों का दिमाग पलट जाता है। आप लोग अपने सच्चे साथी को भूल जाते हो, आप लोग अपने सच्चे दोस्त को भूल जाते हो। अभी क्या टाइम हो रहा है दोस्तों, अभी 9 बजे हैं सुबह के। मैं सुबह सुबह आज साढ़े सात आठ बजे उठा। उठते ही मैंने सोचा कि यार मेरे पास कई बच्चों के मैसेज थे ट्विटर पर, इंस्टाग्राम पर, भैया हमें दिक्कत हो रही है, neet में साथ दो हमारा। मैंने कहा भाई मैं ऑलरेडी लगा हुआ हूँ, देख लो रात से क्या कर रहा हूँ मैं, कल से देख लो क्या कर रहा हूँ। कल मैंने क्लास भी नहीं ली कोई, बोर्ड को फोर्थ सीरीज चल रही है उसकी वीडियो तक नहीं बनाई, आपके लिए काम कर रहा हूँ। दोस्तों याद रखना, यूट्यूब पर कोर्स बेच देना, ऐप पर पढ़ाना बहुत आसान काम है, पैसे मिलते हैं। लेकिन एग्ज़ाम कैंसिल करवाना, बच्चों का साथ देना, पोस्टपोन करवाना, उनके अन्याय के साथ खड़ा होना बहुत मुश्किल काम होता है। इसमें खतरा भी होता है और इसमें कोई पैसे नहीं मिलते आपको, और इसमें बहुत रिस्क होता है और इसमें बहुत ज़्यादा बुराई मिलने का भी चांस होता है। और देखिए एग्ज़ाम, बहुत से बच्चे लिखते हैं भैया हमारे साथ ये हो रहा है, हमारे साथ ये हो रहा है। दोस्तों ExamJankari एक न्यूज़ चैनल है, मेरा उद्देश्य था इसको बनाने का आपको सही खबर देना, आपका, आपको सही खबर से इसका वो भी क्या है, एजुकेटिंग विद न्यूज़, मतलब आपको सही न्यूज़ देना जिससे आपको दिक्कत ना हो कोई, जिससे आपको कोई भ्रमित ना कर सके। मैं कोई दोस्तों सरकारी ऑफिसर, कोई मंत्री नहीं हूँ, मेरे पास कोई पावर नहीं है। सो प्लीज़ आप इस बात का ध्यान रखिए कि अनुराग भैया तो हमें सही सूचना देते हैं और हमारा साथ देते हैं सही बात पर। मैं ट्विटर पर लिखता हूँ जब मुझे लगता है कि हाँ बच्चों के साथ ये दिक्कत हो रही है।
मेरा कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, मैं कोई एसोसिएशन नहीं हूँ, ना मैं कोई पेरेंट एसोसिएशन हूँ, ना मेरा कोई ऑर्गेनाइजेशन, मैं अकेला हूँ बस, और आप मेरे साथ हो, और आप भी साथ छोड़ देते हो जब आपका काम निकल जाता है। इस बात पर ध्यान दीजिएगा। कल ये भी सोचेगा कि कल आपके साथ खड़े होने वाले लोग नहीं बचेंगे। फिलहाल neet के बच्चों का जेन्युइन प्रॉब्लम लगी मुझे, तो मैं भी कोशिश कर रहा हूँ कि इनके एग्ज़ाम थोड़े से पोस्टपोन हो जाएं, ताकि इनके देखिए पच्चीस सितंबर, पंद्रह सितंबर तक एग्ज़ाम है, कम से कम इसके बाद तो हो, या थोड़ा ऐसा डेट दे दे एनटीए जो बच्चों को दिक्कत ना हो। तो आप लोगों को अगर लगता है जेन्युइन है तो आप भी ट्विटर पर साथ दे सकते हैं हमारा। फिलहाल जब cbse exam cancellation था और अब उसके बाद से कम से कम 400-500 बच्चे कम हो चुके हैं मेरे ट्विटर पर, यानी कि जिन बच्चों के एग्ज़ाम कैंसिल हो गए उन्होंने कहा छोड़ो यार अब अब क्या फ़ायदा है, अब हमारा काम निकल गया। अब रही बात जिन बच्चों के एग्ज़ाम का नंबर कम आए हैं cbse में, वो मेरे हाथ में नहीं है, आपके मार्क्स आपके स्कूल के हाथ में थे, cbse के हाथ में थे, उनका फॉर्मूला था। मेरा काम था आपका साथ देना एग्ज़ाम कैंसिलेशन में। याद रखिए आप में से कई बच्चे फेल हो जाते हैं अगर आपके एग्ज़ाम होते तो। पिछले साल जो रिजल्ट था वो ninety one, ninety one percent था cbse का, इस बार 99.5% के आसपास है, यानी कि करीब करीब 8% बच्चे ज़्यादा पास हुए हैं, और 8% बच्चों में हज़ारों लाखों बच्चे इधर उधर हो जाते हैं। तो अगर एग्ज़ाम कैंसिल ना होते और एग्ज़ाम होते तो आज पता नहीं कितने बच्चे कंपार्टमेंट और ये एग्ज़ाम दे रहे होते, अगले साल फिर प्राइवेट का फॉर्म भरते, ये भी बात सोचिए आप। और अभी भी cbse ने ऑप्शन दिया आपको कि आप एग्ज़ाम दे सकते हो। और दूसरी बात, कई बच्चों ने शिकायत करी कि उनसे कम बच्चे जो बेकार बच्चे थे उनके नंबर अच्छे दिए, ये बात है, सच है। ये भी शिकायत आई कि स्कूलों ने नंबर पैसे देकर लिए हैं, ये भी बात सच हो सकती है क्योंकि बच्चे कह रहे हैं तो झूठ नहीं बोलेंगे। बहुत कुछ हुआ है। अभी हरियाणा में एक प्रिंसिपल साहब ने सुसाइड भी कर लिया स्कूल के मालिक ने, उनके ऊपर इतना प्रेशर डाला पेरेंट्स ने कि हमारे बच्चों के नंबर कम क्यों दिए। मैंने वीडियो देखी, एक लड़की इतनी बदतमीजी कर रही है उनके साथ, ट्वेल्थ की प्रिंसिपल जो स्कूल के मालिक हैं, बड़े अच्छे आदमी थे वो, शक्ल से पता चल जाता है, एंड उन्होंने नदी में कूद कर जान दे दी बच्चों। मुझे बहुत दुख हो रहा है उस बात का। भाई एग्ज़ाम कैंसिल हो गए, अब नंबर तुम्हारे, तुम्हारे पिछली परफॉर्मेंस, तुम्हारे स्कूल की 3 साल की परफॉर्मेंस, तुम्हारे स्कूल का फंडा, बहुत कुछ मेरे हाथ में कुछ नहीं है नंबर वंबर देना। मेरा काम था आपका साथ देना एग्ज़ाम कैंसिलेशन में। आप लोग सोचिएगा अपने बारे में, आप कितना सही हो कितने गलत हो। और जिनके अच्छे है, होता क्या है, जिनके अच्छे नंबर आ गए वो तो चले गए बस, और जिनके बुरा है वो फिर वो हो जाते हैं, उनको लगता है अरे अनुराग सर ने एग्ज़ाम कैंसिल, नहीं मैंने एग्ज़ाम कैंसिल नहीं करवाए, सब ने करवाए मिलके, सब ने। मैं इतना बड़ा अगर पावरफुल होता तो मैं कोई सरकारी जॉब ना करता, सोचो आप, या मेरा कोई बड़ा काम ना होता। मैं हाँ यूट्यूब पर वीडियो बना रहा हूँ आपके लिए, मेरा कोचिंग सेंटर है छोटा सा, मैं आपकी हेल्प करना चाहता हूँ। स्कूल लाइफ से ही मुझे शौक़ रहा है बच्चों की साथ देना। मैं पहले हेड बॉय था स्कूल का, फिर कॉलेज में लीडर रहा बच्चों का, बीएड में मैं कोऑर्डिनेटर रहा बच्चों का जब बीएड कर रहा था मैं। I am a qualified MSc BEd PGDCA teacher. मैं कोई बीटेक नहीं हूँ कि बीटेक किया जॉब नहीं मिली तो यहाँ पर टीचर बन गए। मैं एक टीचर ही हूँ, मैंने बीएड किया हुआ है। मेरा सपना था कि मैं टॉप टीचर बनूँ, अच्छा टीचर बनूँ, बच्चों की हेल्प करूँ। टीचर वही नहीं होता जो आपको पढ़ाता है, आपसे पैसे ले लिए, ना ना, टीचर वो भी होता है जो आपकी समस्याएं सोल्व करने में आपकी हेल्प करे, जो आपका दोस्त हो, जो आपकी प्रॉब्लम समझे। तो बहुत ईजी है, मैं एक ऐप बनाऊँ, कोर्स बेचने शुरू कर दूँ अपने, बहुत ईजी है। तो बहुत सारे टीचर आजकल बेरोजगार हैं, उनको रखो अपने साथ और काम शुरू कर दो।
मैं किसी को पॉइंट आउट नहीं कर रहा हूँ, कुछ लोग बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, I respect him, I respect them. जैसे बहुत सारे लोग हैं, मैं नाम नहीं किसी का ले रहा हूँ, बट आप लोग सोचते हो कि अनुराग तो बस ये करता रहता है। बच्चों ये बहुत मुश्किल काम है, इसमें टाइम देना पड़ता है और कोई इसमें आपको इनकम नहीं होती है। कुछ बच्चे सुपर चैट कर देते थे, लोगों को मिर्ची लग जाती थी, यार ओ भाई अनुराग को सुपर चैट कर। अरे अनुराग एक ज़मींदार परिवार से है, अनुराग सुपर चैट के भरोसे नहीं है, किसान है हम, मेहनत करना जानते हैं, हम हराम की नहीं खाना चाहते किसी की, मेहनत करना जानते हैं। और सुपर चैट तो यूट्यूब का फंक्शन है, और बड़े बड़े यूट्यूबर जिनको आप आज बहुत बड़ा यूट्यूबर मानते हो, उनकी पुरानी वीडियोस में पहले एक डिस्क्रिप्शन में उनके अकाउंट नंबर तक होते थे, अब तो हटा दिए उन्होंने। मेरे पास प्रूफ है, मैं दिखा दूंगा आपको। जो ज़्यादा अपने आप को बड़ा यूट्यूबर समझते हैं उनकी वीडियोज़ में होते थे अकाउंट नंबर्स। तो प्लीज़ ध्यान दो इस बात पर। Love you all, thank you very much. थोड़ा सा अगर कुछ गलत लगा हो तो सॉरी, मैं थोड़ा दुखी था, मैंने बोल दिया जो मेरे दिमाग में आया। Love you.